Hey guys, I welcome you all to Study IQ, मैं हूँ प्रशांत धवन और इस वीडियो में एक बहुती interesting topic को हम cover करेंगे, हम जानेंगे कि A1 और A2 milk में फरक क्या है, A1, A2 milk basically है क्या, क्योंकि आज के time में international milk market में और उसके लावा दुनिया भर की research laboratories में भी ये debate छड़ा हुआ है कि human beings को कोन सा milk consume करना Russia में हो, Japan में हो, Sweden, India, US, दूद पिएंगे, दूद बच्चों के nutrition का एक बहुत ही important part मना जाता है, तो obvious ही बात है, यहाँ पे question उठेगा कि human beings को A1 milk consume करना चाहिए या A2, और सिर्फ यहाँ पर सवाल इस बात पर नहीं उठ रहा, कि कोन सा milk हमारे लिए beneficial है, हमारे लिए प्राब है, तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, जो भी अब तक research हुई है, बड़ी laboratory जवारा, उनकी reports आपके सामने रखूँगा, और जो prominent लोग हैं, जो जानते हैं, इस विशे के बारे में उनने क्या कहा है, उनकी statement को भी हम देखेंगे, और more importantly हमारे देश के प्रथान मंत 3 ने A1, A2 मिल के बारे में क्या कहा है, उस पर भी हम रॉस्टी डालेंगे, तो a lot to learn, a lot to discover, as always, let's start, और आप किसी भी exam की तयारी कर रहे हैं, study IQ आपके साथ है, हमारे pen drive and tablet courses अविलेबल हैं, various exams के लिए SSC, bank, RPE, grade B, UPSC, defense exams, various exams के pen drive, tablet course, test series आपको मिलेगी, study IQ.com पे ये website वि क्योंकि मैं जानता हूं कि बहुत सारे लोग हैं, जो इस topic के बारे में बिल्कुल कुछ नहीं जानते, तो पहले basic से start करेंगे, फिर धीरे-धीरे advanced level पर पहुचेंगे हम, देखो, आज के time में, दो type का दूध मार्केट में available है, एक है A1 milk, और दूसरा है A2 milk, A1 milk, A1 cows देती हैं, और A2 milk, A2 type cows देती है, majority of cows जो इंडिया में raise की जा रही हैं, आज कल और दुनिया भर में भी, वो A1 variety की हैं, मतलब के दुनिया की markets में, आज के time में 90% से भी जाधा लोग A1 milk consume कर रहे हैं, 95% से भी जाधा लोग A1 milk consume कर रहे हैं, A2 milk के consumption के लोग काफी कम है, A2 milk आपको मिलता है, प्राचीन breed of cows से, जो काफी लंबे टाइम से cow की एक breed चलती आ रही है, या मैं कहूँ, देसी cow से, या कुछ हर्तर जो आपको East African region में भी cow स मिलेगी, इन टाइप की cow से जो आपको दूद मिलता है, उसको कहते हैं A2 milk, तो हमने यहाँ पर पहले यह जाननी है सबसे पहले के दुनिया भर में A1 milk बहुत चारा भिकरा है, A1 milk आपको मिलता है, जो foreign breed of cows है वहां से और जो mixed race की cows है वहां से, और A2 milk आपको देसी cow से मिलेगा, जो बहुत ही कम लोग consume करते हैं पुरी दुनिया में, अब आगे बढ़ते हैं, अब यह पार ध्यान से सुना देगो milk एक बहुत ही कमाल का source है, calcium का और protein का, protein बहुत type के होते हैं, उसमें से एक type होता है casein, casein सबसे ज़्यादा होता है milk protein में, जो milk का protein होता है, उसमें 80% जो है, वो आपको casein ही मिलेगा, अच्छी बात है, मगर यहाँ पे एक interesting बात यह आ जाती है, कि जो A2 cows होती है, जो वो देती है, उसमें क्या होता है, कि जो casein protein होता है, उसके साथ साथ खास type का amino acid भी आता है, उसको हम कहते हैं proline, अब देखो amino acid अपने आप में काफी important होते हैं, लोग आज के डाय में amino acid के supplement भी लेते हैं, मगर यह particular amino acid जो A2 cows में मिलता है, यह आगे जाकर एक बहुत ही important आता है, अब देखो मैंने आपको बताया है, जो हमारी देसी cows ही, जो हमारी प्राचीन breed चलती आ रही है cows की, वो जो A2 milk produce करती है, उसमें आपको proline type का amino acid मिलेगा, फिर जो A1 cows है, जो आज के time में इंडिया में भी dominant कर रही है, बाहर foreign areas में भी आपको वो दिखेंगी हर जग देसी cows, proline, A2 milk, फिर A1 milk जो produce करती है cow, वो amino acid produce करती है histogen, अब यह जो amino acid है, यह इतना बड़ा रोल निवाते हैं, वो आप अब जानोगे, तो देखो A2 milk में जो आपको prolineal मिलता है, वो क्या करता है, कि हमारी body में BCM7 को पहुशने से रोकता है, BCM7 क्या है, यह बहुत important च अब नहीं चाहते, कि BCM7 हमारी body में, हमारे digestive system में पहुचे, ठीक है, यह जब यह पहुचता है, तो उससे indigestion हो सकती है, और बहुत सारी research इस हमको यह भी बता रही है, कि BCM7 जब हमारी digestive system में पहुचता है, प्राले तो indigestion करता है, उसके बाद और भी बहुत सारी problem कर सकता है, diabetes, बहुत सारी चीज़े हो सकती है, उसके बारे में भी हम जानेंगे, तो basically आप यह समझ लो, जो A2 cows है, उनमें proline नाम का जो amino acid है, वो हमारी body में BCM के release को रोकता है, मगर जो A1 cows है, जो भी के लिए use की जा रही है, वहाँ पर क्या होता है, कि since वहाँ पे proline नहीं है, त बाद में blood में भी वो धीरे धीरे घुल जाता है, ठीक है, तो यहाँ पर question यह आता है, कि BCM 7 कितना dangerous है, और इस पर कितनी research हो चुकी है, वागे बढ़ने से पहले, जो हमारे प्रसान मंत्री है, उनके एक speech की एक line आपको सुनाना जाता हूँ, जहां पर वो A2 mil की बात कर रह है, उसको आज उन्हें मारके कर रधा है, जो health conscious लोग है, जहां बच्चों को कुपोशन की समच्चा है, ऐसे बच्चों के लिए A2 mil क, कांकरे जी गाल का A2 mil क, उनके स्वांस के लिए उनका रख बने वाला है, ऐसा एक बजिरत काम भी आज यहाँ शुरू हूँ है अब वीडियो का ओडियो वहाँ पे इतना बड़िया था नहीं, अब आस मुझे बता नहीं कितनी क्लियर आ रही होगी आपको वहाँ पे, मगर in a nutshell, मोदी जी वहाँ पर A2 mil की बात कर रहे थे, और कह रहे थे कितना important है उन बच्चों के लिए, जो कूपोशन के शिकार है, और कह रहे थे कि काफी beneficial है, और मोदी जी जो ये कह रहे थे, वो काफी अब तक scientific evidence से bad भी है, काफी सारी जो researches हुई है, वो ये बताती है, के A2 milk, digestion में जारा आसान होता है, काफी सारे लोगों को problem होती है, वो खुद को कहते हैं, वो lactose intolerant, आपने रिसेंट लिए ये terminology सुनी होगी, कि मैं lactose intolerant हूँ, मैं दूद पीता हूँ, तो induction हो जाती है, ऐसे काफी लोग कहते हैं, वो bread भी नहीं खापाते, खास type की, तो यहाँ पर ये रिखा गया है, काफी सारी researches में, कि जब वो A2 milk पीते हैं, तो जो उनकी lactose intolerance है, वो काफी अद तक घड़ जाती है, और के लावा, और भी काफी सारे benefits हैं, भी research हो रही है, इस पर, कई researches ये भी कहती है, कि A2 milk में आपको omega 3 fatty acid हलके से जारा मिलेंगे, मगर marginally, बहुत जारा कब इतने नहीं है, कि बहुत बड़ा पे impact डालेंगे, मगर, since India, एक आज भी आप कह सकते हैं, काफी सारे vegetarians की country है, तो milk, nutrition का एक काफी important source है, तो हमको पता होना चाहिए, कि कौन सा milk सबसे बड़िया हमको यहाँ पर nutritional benefit देगा, तो मोधी जी यहाँ पर यह कह रहे थे, और उसके लावा काफी सारा scientific evidence भी, A2 milk की, जो nutritional value है, उस पर emphasis करता है, जो देशी cows से आपको मिलेगा, अब यह तो यह बात हो मैं आपके साथ share करता हूँ, तो देखो A1 milk जो आज के टाइम में 90% दुनिया जो पी रही है, उस सभी जाए जो लोग पी रहे हैं, यहाँ पर जो BCM7 इस milk में आपको मिलेगा, उसे क्या effect होते हैं, उसके काफी यहाँ पर reports हैं, एक मैं आपके सामने प्रेजेंट कर रहा US National Library of Medicine, National Institute of Health दुआरा, काफी इनकी एक famous यह laboratory है, इसकी एक famous acronym भी है, NCBI, आप इसको Google कर सकते हैं, और दुनिया की काफी बड़ी laboratory मानी जाती है, तो यहाँ पर आप दे सकते हैं कि यह भी कह रहे हैं कि जो A1 beta casein वाला milk है, जहाँ पर आपको BCM7 मिलेगा, काफी सारा, वहाँ पर वो कह रहे हैं कि ऐसा milk, आप अगर बच्चों को देते हो, तो वहाँ पर diabetes की problem बढ़ जाती है, तो इन्होंने यह जो research है, recently Scandinavia और Iceland में करी थी, Scandinavia जो आपको पता है काफी बड़ा region है, Northern region है अर्थ का, वहाँ पर Norway, Sweden और भी यह जो countries है, Iceland वरा यह सब आ जाती है, तो Scandinavian countries में यह दिखा गया था, कि वहाँ के लोगों को diabetes की problem काफी हो रही है, तो research यह पता लगा, कि कुछ हद तक जो diabetes की problem है, वो आप जो A1 milk है, उससे आप उसको connect कर सकते हैं, of course, वहाँ पर lifestyle choices, जिन्दगी बहुत अराम दायक है, वो सब तो अपनी जगा खड़ा ही है, मगर यह जो यहाँ पर research है, वो आपर A1 milk को भी कटगरे में खड़ा करती है, अब of course, यहाँ पर आप यह भी एक argument present कर सकते हैं, कि यह जो research होती है, ज़ातार animals पर ज़्यादा यह research होती है, और human beings पर काफी limited होती है, human beings में भी genomes होते हैं, अलग आपकी body का structure होता है, किस तरीके से के protein को लेकर, तो that depends as well, मगर कुछ reports तो definitely हमको यह बदाती है, कि A1 milk से in the long run कुछ diabetes की problem हो सकती है, उसके इलावा कुछ और issues भी है, उससे related भी reports publish होई है, फिर उसके लावा जो heart disease होती है, वहाँ पर भी आप दे सकते हैं, कुछ reports हैं, वो हमको यह बदाती है, कि कुछ ना कु करूँगा, कि यहाँ पर जो lifestyle हमारा हो गया है, वो सब भी काफी हर्तक responsible है, उसको भी यहाँ पर हमने count किया है, वगर definitely यहाँ पर A1 milk को भी हम बिलकुल यह नहीं कह सकते, कि यह guilty नहीं है, इस सब में, तो अब यहाँ पर कुछ और research मैं आपके साने present कर रहा हूँ, recently कुछ Russian researchers ने यह दिखाया था, कि BCM7 जो है, यह जो बच्चे होते हैं, उनके blood में pass हो जाता है, और वहाँ पर क्या करता है, कि यह brain to muscle जो development होती है, उसमें कुछ हद तक hindrance सामने लाता है, तो यह इन्होंने publish किया था, International Journal Peptides में, यह आप पढ़ सकते हैं, अगर आपके बास free time हो, फिर उसके लावा एक और journal publish करी गई थी, Indian Journal of Endocrinology and Metabolism 2012 में, यहाँ पर यह बताया गया था, again कि diabetes type 1 का कुछ हद तक एक relation है, यहाँ पर A1 milk से, उसके लावा mental disorder को भी यहाँ पर उससे connect करके देखा गया था, जैसे autism, schizophrenia, क्योंकि यह भी अब माना जा रहा है कि जो यह BCM7 है, यह blood के तुरू हमारे brain में भी enter हो सकता है, तो यह सब चीज़े अपनी जगा खड़ी है, अब कुछ और researches भी हैं जो यह कहती है कि A1 milk बिल्कुल harmless है, देखो आज के time में एक बहुती famous company भी है, New Zealand में, A2 Milk Company, इनका नाम यही है, A2 Milk Company, नोने इसका जो title है, patent करा लिया था, त इनके लिए काफी profit का सौधा होता, अगर दुनिया पर में यह प्रूव हो जाता कि A1 Milk खड़ाब है, A2 Milk अच्छा है, इनका जो sale है, वो काफी इनकीज़ हो जाती है, काफी profit कमाले दे यह लोग, तो इस पर European Food Safety Authority ने काफी research करी, 2009 में, और इन्होंने यह पाया कि इनको insufficient evidence मि जालता है, तो यहां पर मैं आपको दिखा रहा हूँ कि किस तरीके से debate गर्माता जा रहा है, A1, A2 को लेकर बहुत सारी companies दुनिया भर में अब शुरू हो रही है, यह रोखेर सबसे पहले न्यूजरेंड में शुरू होई थी, अभी 2017 में Amul ने भी A2 Milk शुरू कर लिया, A2 different अलग-लग pictures दिखाती हैं, कि A1 Milk कुछ जादा खराब नहीं है, और A2 Milk में जारा कुछ खास बात नहीं है, और फिर कुछ और जो research हुई है, वो यहां तक कह देती है, कि A1 Milk से आपको diabetes हो सकती है, mental illness हो सकती है, क्या-क्या हो सकता है, तो यहां पर of course, need of the hour यह है, कि सारी countries मि बहुत ही बड़ी यहां पर research करें, और यह पता लगाने की कोशिश करें, कि क्या सच में A1 Milk में कुछ problem है, या A2 Milk में कुछ benefits है या नहीं, क्योंकि यहां पर हम बात कर रहे हैं, billions of लोगों की, हर कोई जो धर्ती पर है, उसने जिन्दगी में कभी ना कभी दूत प्याई और बहुत सारे लोग regular basis space को consume करते हैं, तो definitely हमको पता होना चाहिए, कि जो हम consume कर रहे हैं, वो हमारे लिए ठीक है या नहीं, अब देखो इंडिया की अगर हम बात करें, तो शुरू सही जब से हमारे यहां पर लोग बसने शुरू हुए हैं, तो हम लोग A2 Milk ही पीते आए ह अंटिल operation flood, आपको बता है 1970 में इंडिया की अबादी बहुत तेई से आगे बढ़ रही थी, milk की कमी हो रही थी, और उस वक्त सरकार ने operation flood शुरू किया, यह एक project था इंडिया की national dairy development board का, और operation flood में इंडिया की जो capacity है milk को produce करने की उसको increase किया गया, इसमें basically यह चीज देख काउस हैं, उनकी quantity जो है milk की, वो इत्ती जादा नहीं है, तो हमने भार की जो काउस होती है, उनका semen हमने import किया, और यहाँ पर mixed breeding करी, और फिर basically जो हमारी जो देशी काउस थी, उनकी population काफियर तक कम हो गई, और हमने यह रखा के इंडिया में भी ज़्यातार A1 milk देने वा काउस ही हर जगा दिखेंगी, बहुत ही कम आपको A2 देएगी, और वो भी जो A2 काउस अब प्रिजर्व की जा रही है, उसमें tradition, culture का काफी बड़ा रोल है, for example इसमें जली कट्टू आता है, तो जली कट्टू के जो समर्थन में लोग बात करते हैं, वो यह कहते हैं, जली क प्रिजर्व कर सकते हैं, for example, एक काफी एक अजीव एक्जामपल है, गिर काउ, बहुत ही फेमस है, ठीक है, गुजराती ब्रीड होती है, इंडिया में कभी इस पर इतना जारा फोकस किया नहीं गया, मगर गिर काउ का जो सीमें था, जब ब्राजील में इसको एक्सपोर्ट किया गया, वहाँ पर आज के टाइम में इंडियन ब्रीड की काउ आपको जारा दिखेगी, और वो लोग काफी इंडियन ब्रीड का जो मिल्क है, और अब अजीब बात ये के हमारे यां गिर काउ की पॉपलेशन काफी कम है, तो अब ब्राजील से हम इंपोर्ट कर रहे हैं सीमन, ये गिर काउ का, तो यहाँ पर हमको ये भी देहना हुआ कि शायद हमने जो इंडियन काउ ती जो देशी ब्रीड थी, उनको काफी अंडरेस्टिमेट भी किया है, और वहाँ भी काफियर तक रिसर्च करने किया हो शकता है, खैर अभी के लिए ये जो टॉपिक है काफी डिवेट चल रहा है इस पर, ये डिवेट इसले भी चल रहा है, अफकोर्स क्योंकि बहुत सारी कंपनीज अभी A1 मिल्क बेच रही हैं और वो रेडी नहीं है कि अचानक से वो A2 मिल्क पे शिफ्ट हो जाए, काफी एक बड़ा जटका होगा उनके लिए भी, तो डे जनरेशन होगी, वो किस सरीय की होगी, वो जो उनकी खुराक है, उस पर डिपेंड करता है, तो खेर, उमीद यही की जाती है कि इस टॉपिक पर ज़्यादा रौशी डेलेगी और इस पर हमको ज़्यादा इंफोर्मेशन भी मिलेगी इन दे नियर फ्यूचर, तो थैंक्स एक्र वाचिंग वाचिंग इस वीडियो गड्ब्स युल